ब्येस क्राइम इडिया न्यूज आपके सामने पेश कर रहा है भंडारा क्राइम वार्दाथ हर जुर्म से हम आपको कराएंगे ओकर आपके अपने चैनल पर दो जाना शाम साथ बजे तो देखना न भूलिए क्राइम वार्दाथ बामपे वाड़ा में पेदल जा रही एक महिला को बाइक चालक ने टक्कर मारकर घायल कर दिया इसमें महिला गंभी रूप से घायल हो गई शिकायत के आधार पर साकोली पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है मान गाओ में पाइक सवार यूवर को अग्यात वाहान ने टक्कर मारकर घायल करने की घाटना गटी इसमें वैक्ति गंभी रूप से घायल हो गया लाखनी पुलिस ने अग्यात वाहान चालक के खिलाप मामला दर्श किया है लाखनी के सापताहिक बाजा से तीन वैक्ति के मोबैल फोन चोरी हो गए गराडा निवासी फिर्यादी अशुक विठोबा मेश्राम मारकेट में एक दुकान से सबजी खरीद रहते तबी किसी अग्यात चोर ने उनकी जेव से उनका मोबैल फोन चुरा लिया लाखनी पुलिस ने शिकायत के अधर पर मामला दर्श किया है इडगाव निवासी सुजल रविंद्र दाते उम्रा 14 वर्ष की करंट लगने से मौत हो गए जानकारी मिलने के बाद उसे उपचार के लिए पौनी के उपजिला अस्पताल में ले जाया गया डॉक्टर ने जाच कर उसे मौत घोशित कर दिया पौनी पुलिस ने धारा 114 तर के तहट मामला दर्श किया है दो युवकों के जगड़े के बीच बचाओ करने आए विक्ती को गाली गलोच कर जान से माने की धमकी दी साथ ही गाली गलोच की और कोईते से माने की धमकी दी पौलिस ने शिकायत के आधार पर मामला दर्श किया है आमगाउ तैसिल के सितेपा निवासी भावलाल बरवे उम्रह 45 वर्ष गोंदिया राइपूर रेलवे लाइन पर ट्रेन की चपेट में आ गया जिसमें उसका हाथ कड़ गया वसीर पर लगने से घायल हो गया उसे केटेस जिला सामने अस्पताल में बाती कराने ले जाया जा रहा था तबी रास्ते में उसकी मौत हो गई देवरिथाने के तहित मकर धोगडा निवासी महेश मरस को ले उम्रतीस वर्ष से आरोपी ने मामुली बात को लेकर गाली गलोच कर विवात किया इसके बाद कुल्हाडी से हमला कर उसे घायल कर दिया पुलिस ने आरोपी के खिलाब मामला दर्श किया है भंडारा कुंधिया जीला वासियों के लिए खुश खबर है अब आपका मन पसंद चैनल BS Crime India News अब आपके केबल नेटवर्क पर जी हाँ अपने केबल नेटवर्क के SN Channel नंबर 13 पर उपलब्द है BS Crime India News पर खेल राजनिती, क्राइम, साहित्य वा अन्य खबरे प्रकाशित की जाती है हमारे साथ जूटने के लिए तथा हमारे चैनल में खबरे विज्यापन आदि के लिए संपर्क करे 8669151757 पर